तो guys welcome back to my YouTube channel और मैं आप लोगों को सबसे पहले thanks बोलना चाहूँगा क्योंकि आप लोगों ने मेरे 4.1 के सब्सक्राइबर्स का जो गोल था वो पूरा करवा दिया। होप करता हूँ कि अगली बार जब मैं वीडियो बनाऊँगा तो मेरा जो 4.2 के सब्सक्राइबर्स का गोल होगा वो भी पूरा हो जाएगा। और आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना और स्किप बिल्कुल भी मत करना क्योंकि इसमें बहुत सारी इंटरेस्टिंग बातें होने वाली हैं। तो गाइस जो हमारी फर्स्ट अपडेट निकल कर आ रही है वो है TAPPUSENA को लेके। तो जो TAPPUSENA है वो हमारे को खेलते हुए दिखते हैं टीम mavi में और स्क्रीम्स हमारे को खेलते हुए वो दिखाई देते हैं। तो जो mavi है उन्होंने rega की लाइव वीडियो पे एक कमेंट किया था जो आप लोगों को स्क्रीन पे नज़र आ रहा होगा। तो जहाँ तक मेरे को ये लगता है कि वो पक्का हमारे को रेगल टॉस ही देखने को मिलने वाले हैं, जिसका हमारे को थोड़े दिनों में पता लग जाएगा। वैसे जो mavi हैं उन्होंने क्लियर करा है आप लोगों के सामने और उनकी स्ट्रीम में उन्होंने ये लिखा है, तो इसका मतलब इससे यही साबित होता है कि जो TAPPUSENA है वो रेगल टॉस ही हैं। तो आप लोगों का इस पर क्या कहना है कमेंट करके ज़रूर से बताना। तो बात चल रही है team soul की, तो मैं आप लोगों को एक और बात बताता हूँ। तो जो वॉरमेनिया है उसमें आप लोगों ने देखा होगा कि बहुत सारी टीम को इनवाइट मिला था जो कि सब इंडियन टीम्स हैं, क्योंकि जो वॉरमेनिया है वो इंडिया का कप है। तो आप लोगों को पता होगा उसमें T S M, God like और बहुत सारी बाकी टीम्स को भी इनविटेशन मिला था। तो उसमें एक टीम थी जिसका नाम था team unknown, और आप लोगों ने देखा होगा उसमें हमारे को कुछ फ़ोटोज़ नज़र आ रही हैं जो वॉरमेनिया ने अपने यूट्यूब पे डाली थी और उन्होंने कब में भी ये फ़ोटो अपलोड करी थी, तो जिसमें लोग बहुत ज़्यादा कमेंट करके बता रहे थे कि ये team soul है। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि बाकी सब इंडियन टीम्स को इनवाइट मिल चुका है, बस एक team soul ही रह गई है जिसको इनवाइट नहीं मिला है। तो जहाँ तक मेरी एजम्पशन है, मेरे को जो जहाँ तक लगता है हमारे को पहले नंबर पे जो है वो मॉर्टल लग रहे हैं और सेकंड नंबर वाले rega और फोर्थ नंबर वाले mavi हमारे को समझ आ रहे हैं। आप लोगों का इस पर क्या कहना है और थर्ड नंबर वाला प्लेयर कौन हो सकता है कमेंट करके ज़रूर बताना। इसकी अभी कोई ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं है, जहाँ तक मेरे को लगता है वहाँ तक यही होने वाला है, जो team unknown है वो team soul होने वाली है। तो हमारी जो नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है वो है soul के लाइनअप को लेके। तो एक न्यूज़ जो कि मेरे को मेरे सब्सक्राइबर ने दी थी और मेरे को जहाँ तक लगता है कि ये न्यूज़ सच हो सकती है कि जो soul के चार प्लेयर हैं उनका नाम हमारे को पता लगता है साफ साफ कि वो स्काउट, mavi, rega और वाइपर होने वाले हैं। और जो फिफ्थ प्लेयर है उसकी उन्होंने बताया था मेरे को कि जो एक प्लेयर होने वाला है वो बहुत ही ज़्यादा शॉकिंग होने वाला है और वो प्लेयर आउट ऑफ इंडिया का होने वाला है जिसको किसी ने कभी सोचा भी नहीं होगा। तो गाइज़ आप लोगों को इस पर क्या लगता है कमेंट करके ज़रूर से बताना। मैं नहीं बोलता ये न्यूज़ बिल्कुल सही है, लेकिन जहाँ तक मेरे को अभी पता लगा है मैंने आप लोगों को बता दिया है और आप लोगों का इस पर क्या कहना है कमेंट करके ज़रूर बताना। तो जो नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है वो है kronten को लेके। तो जो kronten है उन्होंने BGMI की डेट्स पे कुछ बताया, तो उन्होंने क्या बोला आप लोग काशवी को लेके। तो जो काशवी हैं वो समुराई ई स्पोर्ट्स की कंटेंट क्रिएटर ज्वाइन हो चुकी हैं। तो नेक्स्ट हमारी जो अपडेट निकल कर आती है वो है goldy bhai को लेके। तो जो goldy bhai हैं उन्होंने इंस्टाग्राम पे एक स्टोरी अपलोड करी जिसमें उन्होंने बात करी हेट को लेके जो बहुत ज़्यादा लोग आजकल दे रहे हैं। तो उन्होंने बोला कि कुछ लोग बहुत ज़्यादा हेट देते हैं तो उन लोगों को इग्नोर करो और हर जगह पीस रखो।
और स्काउट ने भी इस पर रिएक्ट करते हुए स्टोरी में दोबारा लगाया इसको और मेंशन किया और बोला कि हम अपने आप देख लेंगे सब कुछ, आप लोग बस हेट मत फैलाओ और बिल्कुल एकदम पीस रखो। तो गाइज़ मेरा भी आप लोगों से यही कहना है, जो स्ट्राइक वगैरह का इतना इशू चल रहा है वो सब इसीलिए चल रहा है क्योंकि लोग बहुत ज़्यादा हेट कमेंट्स करते हैं और कोई भी क्रिएटर्स नहीं चाहेगा कि उसके बारे में हेट फैले। तो गाइज़ जितना हो सके लव स्प्रेड किया करो, पीस एकदम रखा करो और हर जगह पर जो टॉक्सिक लोग होते हैं उन लोगों को इग्नोर किया करो। तो हमारी जो नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है वो है स्काउट को लेके। तो जैसा कि आप लोगों को पता होगा, स्क्रिम्स में जब स्काउट और ओआर की टीम का क्लैश हुआ था, ड्रॉप क्लैश, तो उसके बीच में जो स्काउट हैं वो थोड़े रेज में आ गए थे और इस पे 420 OP पे वो जो रेज में आ गए थे, लेकिन उन्होंने इस पे एकदम काम रिएक्ट करा और उन्होंने बताया कि इनके बीच में ये सब चलता रहता है और आप लोगों को भी हेट नहीं फैलानी चाहिए। और 420 OP ने इस पर क्या बोला मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ।
खुश होते हैं कि भाई हाँ मर गए गाइस हम भाई हो गए। इनसे मुझे शॉट आता है। जब मैं अपना क्या बोलते हैं मैं क्या।